जय हिंद दोस्तों, एक ऐसी न्यूज़ बताऊंगा कि आपको हंसी आएगी या गुस्सा, ये आपके ऊपर है। तो बहुत बड़ा बदलाव हो चुका है Indian Army में। तो बात करते हैं कि पहले आपका Indian Army में ऑनलाइन होता था तो फ्री में होता था, लेकिन अब आपको agniveer में 250 रुपया देना पड़ेगा। तो यही दिन अब बच गया था देखना, क्योंकि आपके प्रधानमंत्री मोदी जी को ये अच्छा नहीं लग रहा था, आँख में खटक रहा था जब फ्री में होता था, तो इसलिए इन्होंने अब 250 रुपया लेना शुरू कर दिया है। अब Indian Army की भर्ती आपकी फ्री में नहीं होने वाली ही। जो एकमात्र आर्मी ऐसी बची थी जो फ्री में होता था, अब इसको भी ये लोगों ने खा गई सरकार ने। अब आपकी क्या विचार है, या आपको अच्छा लगा या बुरा लगा, जो तैयारी करता उससे पूछिएगा एक बार ज़रूर। अब आर्मी में 250 रुपये लगेगा भाई ऑनलाइन एग्ज़ाम करने के लिए। साफ अंतर ख़त्म कर दिया इन्होंने, वाह। पूरा कंफर्म न्यूज़ बता देता हूँ आपको, कुछ दिन में सुनने को मिल जाएगा ये चीज़, ठीक है। तो ये कोई फेक चीज़ नहीं है, ये एक हकीकत बात है। अब आपको आर्मी में जाना है तो आपको 250 रुपया लगेगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराने में, ठीक है। यही चीज़ मोदी के आँख में खटक रहा था कि ये फ्री में कैसे भर रहे हैं फॉर्म आर्मी का। अब दो आर्मी में 250 रुपये दो, तब जाना आर्मी में, ठीक है। पहले 4 साल किया POD ला के, उसके बाद 21 साल कर दिया सारे एज लिमिट को, अब इसमें पैसा लगेगा, ठीक है। ये हो गई है हमारी Indian Army का हालत, ये हो गया है। तो भाइयों पूरी न्यूज़ आपको बताता हूँ क्या है ये न्यूज़, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, पेपर कटिंग है। और बता दूं कि ये आपको अभी फेक लग रहा होगा, कुछ दिन रुक जाइए, आपको कंफर्म हो जाएगा ये चीज़, ठीक है। तो मैं आपको पूरा पढ़ के सुनाऊंगा तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, तो अपना देख लीजिएगा, मैं डाल दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में पेपर कटिंग। और देख सकते हैं इसमें क्या लिखा है, आवेदन शुल्क 250 रुपये, मतलब 250 रुपये लगेंगे अब आपके ऑनलाइन कराने के लिए आर्मी में। तो मैं मेन चीज़ पढ़ लेता हूँ, देखिए इसमें क्या लिखा है। सूत्रों के अनुसार यह बदलाव चयन के दौरान ऑनलाइन आवेदन के लिए 250 रुपये शुल्क निर्धारित किया गया है। भर्ती के लिए इच्छुक उम्मीदवार को अपना नाम वेबसाइट www.joinindianarmy के पंजीकरण करवाना अनिवार्य है। तो क्लियर है भाई आपको। तो यही न्यूज़ था आपका। वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद, और अपनी राय ज़रूर देना, कितना सही किया ज़रूर बताना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।